आज हम बात करने जा रहे हैं टाइटल ओफ प्रेशी के पारे में किस तरह से टाइटल दिया चाए हुआ, उनके इन बातों का ख्याल रखा जाए ठाइटल देते हुए सबसे पहली बात तो यह है कि टाइटल प्रेशी का हमेशा स्टार्ट में आता है कि अगर भी आपने ऐसी कुई किताब देखी है जिसका टाइटल एंड पर आता हो ठीक है इसलिए आपने हमेशा टाइटल स्टार्ट में देना है प्रैसी के ठीक है उसके बाद जो आइनिंग राइटिंग नहीं होनी चाहिए आपने वो अलग जिससे हम लिखते हैं सेपरेट वर्ड्स लिखते हैं उसलिए से आपने लिखते हैं देन उसके बाद आपका जो टाइटल है वो कोटेशन नहीं होनी चाहिए और वो कोई प्रोवर्ब नहीं होना चाहिए आपका title आपका अपना है individual है ठीक है तो वो फिर quotation और proverb कैसे हो सकता है more or उसकी जो length है वो three to six words तक हो सकती है सबसे लाजमी बात ही है कि आपका जो passage जिस loves पे जिस key word पे base करता है for example अगर वो world war के बारे में है या अगर वो corona के बारे में है तो आपके title में वो love जरूर होना चाहिए कि जिस पे आपका आपका सारा जो प्रैसी है वो base करती है उसके इलावा आपने phrasal form में लिखने है ठीक है phrasal form का क्या मतलब है यह नहीं कि आप खाली लिखने कि for example democracy and Pakistan आपने इस तरह से नहीं लिखना है democracy in Pakistan phrasal form में आपने लिखने है उसके इलावा आप punctuation आप colon तो दे सकते हैं semi colon भी दे सकते हैं ठीक है लेकिन आप brackets का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं इसमें नहीं आपने inverted commas का इस्तमाल करना है और नहीं आपने title को underline करना है ठीक है अक्से लोग क्या करते हैं अक्से students थोड़ा अच्छा impression जाडने के लिए underline भी कर देंगे inverted commas भी लगा देंगे और मतलब इस तरह से उसको थोड़ा fancy बनाने के कुशिश करते हैं इन सब की कोई जुरुत नहीं होती आप पसना safe play करें ठीक है उसके बाद जाहिर है आप marker करें title देते हुए और capital जब आपने किस तरह से करना है क्यूंकि आपका title एक phrase है तो phrase में क्या करना है आपने जिससे democracy in a state ये एक आपका title है ठीक है तो आप democracy का d बढ़ा कर दे जाहिर है वो तो करना है ठीक है उसके बाद in का जो है i चोटा रहेगा भी चोटा रहेगा और state का s भी चोटा रहेगा इस तरह से आपने title देना है I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अब आप title जो है इन सीजों को दिहान में रखकर दिया करेंगे kindly subscribe my channel and don't forget to share it with your friends thank you so much